हेलो बच्चों, आज लेटेस्ट CBSE अपडेट आया है जिसमें आपके जो पेपर है उसका न्यू पैटर्न बताया गया है और आपके जो सिलेबस में से जो कुछ चैप्टर रिड्यूज हुए, जो मतलब चैप्टर हटाए गए हैं सिलेबस में से, तो उसके बारे में मैं आपको ये बता रही हूँ कि ये जो आपका प्रश्न पत्र है उसका जो पैटर्न बदला है। प्रश्न पत्र में मतलब दो खंडों में विभा विभाजित किया गया है, खंड आ और खंड बा। खंड आ में वस्तुपरक प्रश्न पूछे जाएंगे इसमें, और खंड आ में कुल केवल 53 प्रश्न होंगे, जिनमें से केवल 40 प्रश्नों को ही आपको करना है। खंड बा में वर्णनात्मक प्रश्न पूछे जाएंगे और प्रश्नों में उचित आंतरिक विकल्प भी दिए जाएंगे, जिसमें कि आपके विकल्प जो मतलब चॉइस होती है, आप चॉइस के अनुसार ही करोगे। जैसे कि दो वो हैं प्रश्न, तो आप उसमें से चॉइस जो आपको अच्छा लग रहा है वो आप कर सकते हैं। तो खंड आ में जो वस्तुपरक प्रश्न पत्र आएंगे, इसमें जो अपठित गद्यांश है उसमें आपके ये 10 नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें दो गद्यांश आते हैं और पाठ्य पुस्तक में दिए गए भाषा अध्ययन के आधार पर यहाँ बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे जो कि एक अंक के होंगे और ये 16 प्रश्न होंगे, 16 नंबर मिलेंगे आपको इसमें। पदबंध है जो कि 5 में से किन्हीं 4 के आपको उत्तर देने होंगे, ये आपके हुए 4 अंक के। रचना के आधार पर वाक्य रूपांतरण करना होगा जो कि 5 में से किसी 4 प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं। कुल मिलाकर के आप 4 अंक हुए, जिसमें कि जैसे सरल, संयुक्त और मिश्र वाक्य आते हैं रचना के आधार पर जो वाक्य के भेद होते हैं। और समास में 5 में से किन्हीं 4 के उत्तर आपको देने हैं, एक अंक का होगा, आपको कुल 4 अंक मिलेंगे। फिर चौथा है आपका ये मुहावरे, केवल 4 प्रश्न होंगे और सभी आपके लिए अनिवार्य हैं, सभी को आपको करना है, ये 4 अंक मिलेंगे इसमें। पाठ्य पुस्तक स्पर्श भाग 2 में आपका जो काव्य खंड है, काव्य खंड है जिसमें पठित पद्यांश पर 4 बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे जो कि 4 अंक के होंगे। गद्य खंड में आपके 2 पठित गद्यांशों पर 5-5 बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे, 2 गद्यांश जो कि 1 अंक और 5 प्रश्न, 5 प्रश्नों के लिए एक एक अंक होगा। इसमें खंड बा वर्णनात्मक प्रश्न, आगे जो पाठ्य पुस्तक है स्पर्श भाग दो में स्पर्श से निर्धारित पाठों के आधार पर विषय वस्तु का ज्ञान बोध, अभिव्यक्ति आदि पर 25 से 30 शब्दों वाले तीन में दो प्रश्न पूछे जाएंगे, जो कि दो अंक के होंगे और प्रश्न आपके उसके दो होंगे, टोटल आपके चार अंक हुए। स्पर्श से निर्धारित पाठों के आधार पर विद्यार्थियों की उच्च चिंतन क्षमताओं एवं अभिव्यक्ति का आकलन करने हेतु साठ से सत्तर सत्तर शब्दों वाला चार अंक ये एक प्रश्न होगा। पाठ्य पुस्तक संचयन भाग दो, पूरक पाठ्य पुस्तक संचयन के निर्धारित पाठों से तीन में से दो प्रश्न पूछे जाएंगे, जिनका उत्तर चालीस से पचास शब्दों में देना होगा और ये तीन अंक का होगा और ये दो प्रश्न होंगे, कुल मिलाकर के आपके छः अंक हुए। लेखन में आपके ये जो आपको अस्सी से सौ शब्दों में एक अनुच्छेद लिखना है, जो कि आपका छः अंक का होगा। जैसे कि पहले ये पाँच अंक का आता था, लेकिन अब इसमें एक नंबर ऐड कर दिया गया है, ये अब छः अंक का कर दिया गया है। औपचारिक पत्र आएगा आपका, जो कि एक ही इसमें आपको है ना विकल्प होगा, चॉइस होगी, जो कि पाँच अंक का होगा। व्यावहारिक जीवन से संबंधित विषयों पर आधारित तीस से चालीस शब्दों में आपको सूचना लेखन लिखना है, वो भी आपका पाँच अंक का होगा। विषय से संबंधित पच्चीस से पचास शब्दों के अंतर्गत आपको एक विज्ञापन बनाना है, वो भी आपका पाँच अंक का होगा। लघु कथा लेखन दिए गए प्रसाधान प्रस्थान बिंदु के आधार पर सौ से एक सौ बीस शब्दों में आपको लघु कथा लिखनी है, जो कि पाँच अंक की होगी। अब आपका जो श्रवण और वाचन, सुनकर के बोलना, सुनना और बोलना, इसके लिए भी आपके दस अंक होंगे। परियोजना कार्य ये आपका दस अंक का होगा, जो कि आप प्रोजेक्ट फाइल जो बनाते हैं, कुल अंक आपके हुए हंड्रेड। अब आपके जो संचयन और स्पर्श भाग से जो आपके चैप्टर हटाए गए हैं, जैसे कि व्याकरण खंड में से एक तो अलंकार निकाला गया है और पद्य खंड में से एक बिहारी के दोहे, बिहारी के दोहे और दूसरा है महादेवी वर्मा मधुर मधुर मेरे दीपक जल, ये ऑलरेडी पहले ही निकला हुआ था। वीरेन डंगवाल ये तोप जो कविता है ये भी निकाली गई है। रविंद्रनाथ ठाकुर द्वारा रचित आत्मत्राण, इस कविता को भी निकाला गया है। तो चार चैप्टर तो आपके काव्यखंड से हो गए। फिर आपका आता है गद्यखंड, इससे भी आपके चार चैप्टर निकाले गए हैं। सीताराम शेख सरिया डायरी का एक पन्ना, प्रहलाद अग्रवाल लिखित, इसके जो लेखक हैं वो तीसरी कसम के शिल्पकार शैलेंद्र। अब ये दो चैप्टर और हैं इसके, अंतोन चेखव गिरगिट। ये गिरगिट और शिल्पकार शैलेंद्र ये दोनों ऑलरेडी पहले भी निकले हुए थे और इस बार ये एक चैप्टर डायरी का पन्ना और रविंद्र केलेकर पतझड़ में टूटी पत्तियां और गिन्नी का सोना, इसके ये दो पार्ट हैं, टूटी गिन पतझड़ में टूटी पत्तियां और गिन्नी का सोना। इस चैप्टर को भी आपके सिलेबस में से हटा दिया गया है। तो ये आपके आठ चैप्टर हो गए, चार काव्यखंड से और चार गद्यखंड से। इन पर आप अपनी बुक में क्रॉस का निशान लगा देना, जिससे कि आपको याद रहे कि ये हमारे चैप्टर में से नहीं है। आप इन्हें पढ़ने के लिए पढ़ सकते हो, लेकिन ये आपके सिलेबस में नहीं है, तो आपको क्रॉस का निशान लगाना है। धन्यवाद।